Welcome to Rajasthan GK training. दोस्तों स्वागत है आप सभी का राजस्थान सामान्य ज्ञान के इस प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम राजस्थान सामान्य ज्ञान के साथ साथ साइंस की भी वीडियो शुरू कर रहे हैं और ये स्पेशल सीईटी एग्जाम के लिए होने वाली है। दोस्तों चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, राजस्थान में सीईटी लागू हो चुका है और उसमें साइंस एक बड़ा रोल प्ले करेगा। दोस्तों इसी को मद्देनजर रखते हुए दोस्तों आज हम आपके लिए साइंस से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, उसका नाम है रक्त परिसंचरण तंत्र, जिसको ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। उसके हम आपको लगभग 100 प्रश्न कवर करवाएंगे। आज के इस छोटे से वीडियो में हम आपको सिर्फ एक से लेकर 30 प्रश्न ही इस वीडियो में कवर करवा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा वक्त ना जाया करते हुए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न आप सबके सामने है और ये रहा आपका पहला प्रश्न। दोस्तों आपको फटाफट से इसका उत्तर भी कमेंट करके चलना है और मैं तो आपको उत्तर देता ही चलूंगा। पहला प्रश्न है दोस्तों कि धमनी व शिराओं सहित रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन विज्ञान की कौन सी शाखा में किया जाता है। इस प्रश्न का सीधा सीधा मतलब यह है दोस्तों कि परिसंचरण तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन विज्ञान की कौन सी शाखा में किया जाता है। अगर आपने इस टॉपिक को थ्योरी के रूप में अच्छे से जनरल साइंस में पढ़ रखा होगा तो आप निश्चित ही 30 में से लगभग 25 प्रश्न आसानी से सही कर पाओगे दोस्तों। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों एंजियोलॉजी। एंजियोलॉजी कहा जाता है अपने रक्त परिसंचरण तंत्र के अध्ययन को। दूसरा प्रश्न इसी प्रकार से दूसरा प्रश्न है दोस्तों कि एंजियोलॉजी का जनक किसे माना जाता है, यानी कि जो एंजियोलॉजी है रक्त परिसंचरण तंत्र का जो अध्ययन करता है उसका जनक किसे माना जाता है। अगर आपसे पूछ ले कि एंजियोलॉजी या फिर पूछ ले कि रक्त परिसंचरण तंत्र का जनक किसे कहा जाता है या फिर पूछ ले कि एंजियोलॉजी का जनक किसे कहा जाता है, तो आपको एक ही ऑप्शन पर ध्यान रखना है दोस्तों, और वो है option number C William Harvey. William Harvey को अपन दोस्तों एंजियोलॉजी का जनक के नाम से जानते हैं। तीसरा प्रश्न आप सबके सामने है दोस्तों कि ब्लड यानी कि रक्त का अध्ययन किससे अध्ययन किया जाता है, यानी कि ब्लड यानी कि रक्त का अध्ययन किया जाता है, किसके अंतर्गत रक्त का अध्ययन किया जाता है दोस्तों। आप सबको पता पता होगा दोस्तों कि हिमेटोलॉजी, हिमेटोलॉजी के अंतर्गत अपन रक्त यानी कि ब्लड का अध्ययन करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए चौथा प्रश्न है दोस्तों, बिल्कुल सामान्य ज्ञान है दोस्तों, बिल्कुल सामान्य ज्ञान है। ठीक है, एक सामान्य व्यक्ति में ब्लड की मात्रा होती है, यानी कि एक सामान्य व्यक्ति है, एक सामान्य सा कोई पुरुष है या महिला है, उसके अंदर अगर हम ब्लड की बात करें या रक्त की बात करें तो कितनी होगी दोस्तों, ज़्यादा नहीं होगी दोस्तों, पाँच लीटर होगा, सिर्फ पाँच लीटर आपको ऑप्शन में रखना है। अगर आपके पास पाँच लीटर से भी ज़्यादा हो सकता है, कभी-कभी यहाँ पे छः लीटर भी दे देते हैं और पाँच छः के बीच में होता है दोस्तों। आपको पाँच और छः के बीच में ज्ञात करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला पांचवा प्रश्न आप सबके सामने है दोस्तों कि किसी व्यक्ति में ब्लड की मात्रा उसके कुल भार की लगभग होती है, यानी कि किसी व्यक्ति का ब्लड उसके कुल भार का कितना परसेंट होता है उसके बारे में अपन को यहाँ पे जवाब में लिखना है दोस्तों। ज़्यादा नहीं होता दोस्तों, सेवन से एट परसेंट भाग अपने ब्लड का होता है अपने शरीर में, यानी कि किसी व्यक्ति का वजन सौ किलो है, यानी कि किसी व्यक्ति का वजन कितना है सौ किलो, तो उसका यानी कि आठ परसेंट, आठ परसेंट भाग क्या होगा दोस्तों, उसका खून का वजन होगा। इस प्रकार से हम ज्ञात कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, छठा प्रश्न आप सभी के सामने है कि ब्लड यानी रक्त का पीएच मान कितना होता है। दोस्तों रक्त परिसंचरण तंत्र में सिर्फ हम ब्लड के बारे में ही पढ़ते हैं, तो हमें ब्लड के बारे में ही प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्योंकि सीईटी का प्रश्न, सीईटी का पेपर पहली बार होने जा रहा है और ऐसे प्रश्न राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में भी आते रहते हैं, कई सारे एग्जामों में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, एलडीसी में भी ऐसे प्रश्न आते हैं। तो ब्लड पीएच, ब्लड का पीएच के मान की अगर आप, आपसे कोई पूछ ले तो आपको बताना है सेवन पॉइंट फोर, सेवन पॉइंट फोर होता है ब्लड का पीएच मान, यानी कि क्षारीय होता है। ठीक है, सेवन से नीचे कोई भी संख्या आ जाए छः पाँच चार तीन दो एक, तो वो क्षारीय में हो जाता है, और सेवन से आगे की संख्या चले जाए तो वो क्या हो जाता है, सॉरी दोस्तों सेवन से नीचे चला जाता है वो होता है अम्ल, और सेवन से ऊपर चले जाता है वो होता है क्षारीय। ठीक है, तो सेवन पॉइंट फोर है, यानी कि यह एक क्षारीय होता है, यानी कि क्षारीय होता है। ठीक है, चलिए अगला है दोस्तों कि ब्लड किस प्रकार का उत्तक टिश्यू है, यानी कि ब्लड है वो किस प्रकार का उत्तक है। उत्तक को इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों टिश्यू। ये किस प्रकार का टिश्यू है ब्लड, ब्लड यानी रक्त किस प्रकार का उत्तक है, इसके बारे में आपको सबको पता होगा दोस्तों, अगर आपने आठवीं नवीं पढ़ी होगी अच्छे से तो ब्लड की ये एक तरल संयोजी उत्तक होता है, तरल संयोजी उत्तक होता है ब्लड। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला आठवां प्रश्न आप सबके सामने है कि ब्लड का सर्वाधिक भाग कौन बनाता है, यानी कि रक्त का सर्वाधिक भाग बनाने वाले इनमें से कौन सा ऐसा तत्व है जो सबसे ज़्यादा भाग रक्त में बनाता है, और वो है दोस्तों प्लाज्मा। प्लाज्मा सबसे सबसे बड़ा रोल होता है प्लाज्मा का रक्त के अंदर। चलिए नवा प्रश्न आप सबके सामने है दोस्तों कि ब्लड का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा बनाता है, यानी कि प्लाज्मा का, का सर्वाधिक भाग तो होता है, लेकिन आपसे प्रतिशत में पूछ ले कि प्लाज्मा का कितना परसेंट भाग ब्लड के अंदर उपस्थित होता है, तो अगर मैं आपको सीधे सीधे तौर पर बताऊं तो लगभग पचपन परसेंट होता है दोस्तों। ब्लड, ब्लड का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा बनाता है, तो पचपन परसेंट भाग प्लाज्मा बनाता है ब्लड में। ठीक है दोस्तों, अगला है दसवां प्रश्न कि प्लाज्मा में जल की मात्रा होती है, यानी कि प्लाज्मा में अगर आपसे पचपन परसेंट में भी जल की मात्रा आपसे पूछ ले तो कितनी होती है, यानी कि प्लाज्मा के अंदर जल की मात्रा आपसे सूखी सूखी पूछ ले तो आपको बताना है नब्बे से बानवे, नब्बे से बानवे परसेंट जल की मात्रा होती है प्लाज्मा के अंदर, यानी कि सबसे ज़्यादा प्लाज्मा अगर अब अब आपसे पूछ ले कि प्लाज्मा का सबसे सर्वाधिक भाग कौन होता है तो जल ही होता है प्लाज्मा का सर्वाधिक भाग। चलिए दोस्तों ग्यारहवें प्रश्न की अगर हम बात कर लेते हैं, ग्यारहवां प्रश्न आप सबके सामने है दोस्तों, इसको मैं थोड़ा सा ये कर देता हूँ। चलिए दोस्तों ये आपकी जैसा हो गया। चलिए ग्यारहवां प्रश्न है कि किस प्रोटीन को प्रतिस्कंदन प्रोटीन के नाम से जाना जाता है, यानी कि ऐसा कौन सा प्रोटीन है जिसको प्रतिस्कंदन यानी कि एंटी कोटिंग प्रोटीन के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो प्रोटीन अपने जो खून का थक्के को जमाता है उस प्रोटीन का नाम को अपन को बताना है। और ग्यारहवें प्रश्न का सही आंसर आ जाएगा दोस्तों हिपेरिन प्रोटीन को अपन प्रतिस्कंदन प्रोटीन के नाम से जानते हैं। चलिए दोस्तों अगला बारहवां प्रश्न आप सबके सामने है कि निम्न में से कौन सी प्रोटीन रक्त का थक्का बनाने में सहायक होती है। तो दोस्तों रक्त के थक्के बनाने में प्रोटीन सहायक होती है, एक तो प्रोथ्रोम्बिन और एक होती है फाइब्रिनोजन, ठीक है, और हिपेरिन, हिपेरिन इसका सही आंसर नहीं आएगा, ठीक है। प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन प्रोटीन ही अपने रक्त का थक्का बनाने में सहायक होती है। कुछ कुछ परसेंट हिपेरिन का विभाग होता है, लेकिन इनमें अगर दोनों की बात करें ज़्यादातर तो फाइब फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन का सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए तेरहवां प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से कौन सी प्रोटीन मानव शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा करती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, बहुत ही कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि ऐसी कौन सी प्रोटीन है जो मानव शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि एंटीबॉडी क्षमा पैदा करने की क्षमता पैदा करती है। और ऐसी प्रोटीन तो दोस्तों एक ही है, उसका नाम है ग्लोबुलिन, ठीक है। ग्लोबुलिन प्रोटीन अपने अंदर क्या प्रति रोग प्रतिरोध क्षमता पैदा करती है, जिससे अपन को रोगों से लड़ने में क्या मिलती है, ऊर्जा या सहायता मिलती है। चौदहवां प्रश्न है दोस्तों कि प्लाज्मा में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली प्रोटीन कौन सी है। अभी अभी हमने प्लाज्मा की बात की कि रक्त का लगभग पचपन परसेंट भाग अपने प्लाज्मा बनाता है और प्लाज्मा का सब सर्वाधिक हिस्सा ही पानी होता है। और अगर आपसे पूछ ले कि प्लाज्मा के अंदर भी पाई जाने वाली प्रोटीन का नाम बताइए तो आपको एल्ब्यूमिन कर देना है। क्या करना है दोस्तों, एल्ब्यूमिन प्रोटीन अपने प्लाज्मा के अंदर पाई जाने वाली सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली प्रोटीन है, ठीक है, एल्ब्यूमिन प्रोटीन। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है दोस्तों कि रक्त का थक्का बनाने में कौन सी विटामिन सहायक करती है, यानी कि रक्त का थक्का बनाने में कौन सी विटामिन सहायता प्रदान करती है या करता है। दोस्तों वो है दोस्तों विटामिन के, जिसका रासायनिक नाम है फिल्लोक्विनोन, ठीक है, फिल्लोक्विनोन इसका विटामिन के का रासायनिक नाम है, जो ज़्यादातर अपने हरी सब्जियों में तो पाया जाता है, पालक में भी पाया जाता है और जीरे में भी खासकर पाया जाता है विटामिन के। चलिए दोस्तों, सोलह प्रश्न आप सबके सामने है दोस्तों कि तत्व, कौन सा तत्व रक्त का थक्का बनाने में सहायता करता है, यानी कि ऐसा कौन सा तत्व है जो रक्त के थक्का को बनाने में सहायता करता है, और वो है दोस्तों सी ए प्लस टू, ठीक है, कैल्शियम प्लस टू, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों सत्रहवां प्रश्न कि निम्न में से कौन सी प्रोटीन का निर्माण लीवर यानी कि यकृत में होता है, यानी कि ऐसी कौन सी प्रोटीन है जिसका निर्माण लीवर अपने यकृत के अंदर होता है, यानी कि ऐसे कौन सी प्रोटीन है जिसका निर्माण अपने लीवर यानी कि यकृत में होता है, और वो है दोस्तों सभी के सभी, हिपेरिन का भी अपने लीवर में होता है, प्रोथ्रोम्बिन का भी अपने लीवर में होता है और फाइब्रिनोजन का भी अपने लीवर में होता है। ये ऐसी प्रोटीन है जो अपन बाहर से नहीं लेते दोस्तों, इनका निर्माण खुद ब खुद अपना यकृत करता है, ठीक है। उपयुक्त सब इसका सही जवाब आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों अट्ठारहवां कि आरबीसी रेड ब्लड कैपलर कैपिलरी लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण मानव शरीर के अंदर कहाँ होता है। अगर आपसे पूछ ले कि आरबीसी रेड ब्लड कैपिल कैप्सल्स का यानी कि लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण मानव शरीर के अंदर कहाँ पे होता है, ऐसा आपसे कोई पूछ ले तो आपको क्या बताना है दोस्तों, इसका सही जवाब आ जाएगा अस्थि मज्जा के अंदर होता है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण, आरबीसी का निर्माण अपने अस्थि मज्जा के अंदर होता है, शायद आपने पढ़ रखा होगा। अगला प्रश्न दोस्तों मिलान करने वाला क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मिलान कीजिए, मिलान करना है अपन को कि इसमें से कौन सा सही आ जाएगा। तो दोस्तों इसमें से क्या सही आ जाएगा कि रक्त कणिकाएं हैं और लैटिन भाषा यानी कि उनका रासायनिक नाम है। ये दोस्तों प्रश्न ही अधूरा है, इसको आप छोड़ दें तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। चलिए मैं इसको कल वापस से अच्छे से इसको कवर करके करवा दूंगा। बीसवां प्रश्न है दोस्तों आप सबके सामने कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य असत्य है, यानी कि इनमें से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि आप अपने पास चार कथन दे रखे हैं। पहला कथन है कि भ्रूणीय अवस्था में आरबीसी का निर्माण प्लीहा व लीवर में होता है, बिल्कुल सही है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। और दूसरा है कि स्तनधारियों की आरबीसी में केंद्रक अनुपस्थित होता है, लेकिन ऊंट व लामा की आरबीसी में केंद्रक उपस्थित होता है, ये भी ये भी बात बिल्कुल सही है दोस्तों। अगला है कि मनुष्य की आरबीसी का आकार द्वि द्वि अवताकार यानी कि होता है, द्वि अवताकार होता है, ठीक है, ये बात भी सही है। लेकिन दोस्तों ये गलत है कि आरबीसी का जो जीवन काल है वो 160 दिन का होता है। नहीं दोस्तों 160 दिन का नहीं होता, 120 दिन का होता है आरबीसी का जीवन काल। चलिए दोस्तों 21वां प्रश्न आप सबके सामने है और इसका सही जवाब आपको देना होगा दोस्तों कि सबसे बड़ी आरबीसी किसकी होती है। दोस्तों सबसे बड़ी आरबीसी इनमें से आपसे कोई पूछ ले तो सबसे बड़ी आरबीसी मेंढकों की होती है, ठीक है दोस्तों, किसकी होती है, मेंढकों की होती है सबसे बड़ी आरबीसी।
ठीक है, मेंढकों के बाद अगर आपसे कोई पूछ ले कि सबसे बड़ी आरबीसी किसकी होती है तो ऊंट और लामा की होती है। ठीक है, चलिए अगला है दोस्तों कि पुरुषों में आरबीसी की संख्या कितनी होती है, यानी कि पुरुषों के अंदर हम आरबीसी की संख्याओं की अगर बात करें तो पुरुषों में आरबीसी की संख्या होती है दोस्तों कितनी होती है, आप सबको पता होगा कि पाँच मिलियन के लगभग, यानी कि पाँच मिलियन के लगभग अपने आरबीसी की संख्या होती है पुरुषों के अंदर। और मनुष्य की आरबीसी का जीवन काल आपसे पूछ ले तो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि एक सौ बीस दिन का होता है आरबीसी का जीवन काल, फिर नई आरबीसी बनना शुरू हो जाती है। चौबीसवां प्रश्न दोस्तों आप सबके सामने है कि आरबीसी का कब्रिस्तान, ठीक है, किसे कहा जाता है, जहां पे आरबीसी अपनी नई, यानी कि जो आर आरबीसी डेड आरबीसी होती है वो वहां पे जाके इकट्ठा हो जाती है और वो होता है दोस्तों प्लीहा। उसको प्लीहा को हम तिल्ली के नाम से भी जाना जाता है, इसको ही आरबीसी का कब्रिस्तान के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए आरबीसी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है, तो एनीमिया रोग है दोस्तों, जिसको हम खून की कमी से भी जाना जाता है। एनीमिया रोग को हम खून की कमी से भी जानते हैं। अगला छब्बीसवां प्रश्न दोस्तों कि हीमोग्लोबिन, यानी कि हीमोग्लोबिन क्या है। हीमोग्लोबिन एक प्रकार का दोस्तों एक प्रकार की प्रोटीन है और श्वसन वर्णक भी है। ठीक है, एक प्रकार की प्रोटीन भी है और श्वसन वर्णक भी है। हीमोग्लो-, हीमोग्लोबिन के अंदर ही हमारा ऑक्सीजन होता है जो हमारा पूरे, अ, जो बॉडी है उसके अंदर सप्लाई होता है। ठीक है, एक प्रकार का श्वसन वर्णक भी कह सकते हैं और एक प्रकार की प्रोटीन भी है। चलिए दोस्तों छब्बीसवें प्रश्न के बाद अब बात कर लेते हैं दोस्तों, कुछ प्रश्न और रहे हैं। तीस प्रश्न की बात की थी हमने, तो तीस प्रश्न आज कर लेते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है कि पुरुषों में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है। अगर आपसे पूछ ले कि पुरुषों में हीमोग्लोबिन की मात्रा पूछ ले तो वो होती है दोस्तों बारह से सोलह ग्राम, ठीक है, पर सौ एम एल में, यानी कि सौ एम एल में होती है कितनी, बारह से पंद्रह ग्राम होती है। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला प्रश्न आप सबके सामने है कि लाल रक्त, लाल रक्त का लाल रंग किस धातु की वजह से होता है, यानी कि ऐसा क्या है रक्त के अंदर जो लाल होता है, वो दोस्तों एक धातु की वजह से होता है और उस धातु का नाम है दोस्तों ferrous, F F E plus two, F E plus two के नाम से जाना जाता है फेरस। ठीक है, फेरस धातु के कारण ही रक्त का लाल रंग होता है, आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न दोस्तों कि हीमोग्लोबिन में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है। दोस्तों आप सबको पता है कि हीमोग्लोबिन के अंदर ग्लोबुलिन प्रोटीन पाई जाती है। ठीक है, ग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है हीमोग्लोबिन के अंदर। दोस्तों आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न है दोस्तों कि एक हीमोग्लोबिन का अणु अपने साथ कितने ऑक्सीजन यानी O2 के अणु को बांधता है, तो दोस्तों वो चार बांधता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों ये थे अपने रक्त परिसंचरण तंत्र से संबंधित तीस प्रश्न। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हो कि हम इससे संबंधित और भी प्रश्न लाएं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। हम वैसे तो सौ प्रश्न तो करवाएं करवाएंगे और लगातार ऐसी सीरीज चलती रहेगी। अगर आप हमारे साथ ऐसे ही प्यार और सहयोग करते रहोगे तो हम आपके लिए जो आप कहोगे वैसे प्रश्न आपके लिए परोसते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान। Thank you.